तो नमस्कार दोस्तों, आज ITC लिमिटेड कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम इन रिजल्ट्स को एनालाइज करेंगे कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे आए हैं इस क्वार्टर के अंदर। साथ साथ हम कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में बात करेंगे कि आज की डेट में कंपनी अंडर वैल्यूड है या फिर ओवर वैल्यूड है, यानी कि अगर हम इस कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो क्या अभी सही समय है इसमें Invesment करने के लिए या नहीं। और अब हम बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट्स में। और रिजल्ट्स में आपको सबसे पहले बता दें, कंपनी ने छः रुपये पचहत्तर पैसे का फाइनल Dividend डिक्लेयर किया है और दो रुपये पचहत्तर पैसे का स्पेशल Dividend भी दिया है अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर को, यानी कि साढ़े नौ रुपये पर इक्विटी शेयर का काफ़ी अच्छा Dividend कंपनी पे कर रही है अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को। तो उनके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है जिन लोगों ने ऑलरेडी अपना पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है। और अगर हम बात करें अब हम रिजल्ट्स की, तो सबसे पहले चेक करते हैं कंपनी का रेवेन्यू। इस क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू आए हैं सत्रह हज़ार छः सौ पैंतीस करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में सत्रह हज़ार सात सौ पाँच करोड़ थे और पिछले साल के मार्च दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू सोलह हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ थे। यहाँ पर देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे तो कंपनी के रेवेन्यू सेम से आए हैं, उसमें कोई खास ग्रोथ नहीं है। और बात करें हम ईयर ऑन ईयर बेसिस की, तो ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी के रेवेन्यू में सात परसेंट ग्रोथ आई है। उसके बाद चेक करें कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है छः हज़ार छः सौ चौबीस करोड़ रुपए का, जबकि पिछले क्वार्टर में छः हज़ार सात सौ पाँच करोड़ था और पिछले साल के मार्च दो हज़ार बाईस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट पाँच हज़ार पाँच सौ निन्यानवे करोड़ था। यहाँ पे चेक करें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक परसेंट कम हुआ है, लेकिन ईयर और ईयर बेस पे देखें तो अट्ठारह परसेंट की डबल डिजिट की ग्रोथ आई है कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। उसके बाद बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आए हैं थर्टी एट परसेंट के, जबकि पिछले क्वार्टर में भी सेम थर्टी परसेंट थे, थर्टी एट परसेंट थे और पिछले साल के मार्च दो हज़ार बाईस क्वार्टर में कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थर्टी फोर percent थे। उसके अलावा बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया पाँच हज़ार दो सौ तिरालीस करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में पाँच हज़ार अस्सी करोड़ था और पिछले साल के मार्च दो हज़ार बाईस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट चार हज़ार दो सौ छियासठ करोड़ था। यहाँ पर देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट तीन परसेंट बढ़ा है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो ट्वेंटी थ्री परसेंट की काफ़ी अच्छी ग्रोथ कंपनी के नेट प्रॉफिट में आई है। उसके अलावा बात करें कंपनी के अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर आ रही है चार रुपये सोलह पैसे की, जबकि पिछले क्वार्टर में चार रुपये तीन पैसे थी और पिछले साल के मार्च दो हज़ार बाईस क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर तीन रुपये चालीस पैसे थी। यहाँ भी देखें तो तीन परसेंट ग्रोथ कंपनी को मिली है अर्निंग पर शेयर में क्वार्टर क्वार्टर बेस पे, और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपैरिजन करें तो ट्वेंटी टू परसेंट की काफ़ी अच्छी ग्रोथ कंपनी के अर्निंग पर शेयर में भी आई है। तो इस तरह से अगर हम सारे पैरामीटर चेक करें तो कंपनी ने लगभग सारे ही पैरामीटर ग्रोथ दिखाई है। काफ़ी अच्छा कंपनी का ये क्वार्टर गया है, रेवेन्यू प्रॉफिट सब कुछ काफ़ी अच्छे से इंक्रीज हुआ है। तो अभी तक तो हो गई कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में बात। अब हम बात करेंगे कंपनी के share price के बारे में और कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में। और आज की डेट में कंपनी का share price आ रहा है चार सौ बीस रुपये का।
और साथ में बात करें स्टॉक के प्राइस बाय अर्निंग रेशियो की, तो कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशियो चल रहा है 27 का। और इस share price और प्राइस बाय अर्निंग हिसाब से आज की डेट में ये कंपनी एक अंडर वैल्यूड कंपनी है, क्योंकि पी वाई भी थोड़ी लो रेंज में चल रही है और साथ साथ कंपनी को हमने डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस हिसाब से भी चेक किया है कि कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो कमाती है, उसके हिसाब से कंपनी की कितनी वैल्यू बनती है। तो उस हिसाब से भी कंपनी अपनी फेयर वैल्यू के 80% पे आज की डेट में ट्रेड कर रही है। यानी कि अगर हम जैसे Invesment की बात करते हैं तो हम चाहते हैं कि जो भी कंपनी की फेयर वैल्यू है उसके 50% में उसको खरीदें, जिससे उसका जो आने वाला रिस्क है उसको अच्छे से मैनेज कर सकें। तो पूरा मार्जिन ऑफ सेफ्टी 50% का नहीं मिल रहा है, लेकिन 20% अभी भी डिस्काउंट इस कंपनी के share price मिल रहा है, जबकि काफ़ी ज़्यादा share price पिछले दो साल के अंदर इस कंपनी का बढ़ गया है। तो सबसे बात करें तो बहुत ज़्यादा कम प्राइस तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम इस कंपनी को कंसीडर कर सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं Invesment करने के लिए। और साथ साथ अगर हमने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है तो आप देख रहे हो कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, कंपनी का share price भी काफ़ी पिछले एक दो साल में इंक्रीज हो गया है, तो बिल्कुल इन्वेस्टेड रहिए अगर आपने अपना पैसा इन्वेस्ट किया है। और अगर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो मेरे हिसाब से अभी एक्चुअल टाइम तो नहीं आया है, थोड़ा प्राइस का गिरने दीजिए, मार्जिन ऑफ सेफ्टी इंक्रीज होनी चाहिए, तब हम इसमें Invesment के लिए करेंगे बात। तो आज के लिए बात करें तो कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.